Hello and Jai Hind student, welcome once again to your own channel Sir Tarun Rupani. और आज हम करने जा रहे हैं हिस्ट्री का एक इंपॉर्टेंट चैप्टर Renaissance. हाँ, ये मॉडर्न एज ऑफ यूरोप का पहला चैप्टर है। तीन पार्ट में ये यूनिट होगा मॉडर्न एज। पहला Renaissance, दूसरा रिफॉर्मेशन और तीसरा इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन। तो वर्ड आता है ये Renaissance, क्या वर्ड है? Renaissance, रिनायंस, जिसको आप आम भाषा में पढ़ते हैं, और इसका मतलब है रीबर्थ होना। तो किसका बर्थ हो रहा है? तो बर्थ हो रहा है नए थॉट का, बर्थ हो रहा है एक नई एज का, नाम है मॉडर्न एज। तो जब यूरोप में मेडिवल एज ख़त्म हो रहा था और मॉडर्न एज आ रही थी, तो इसके बीच के ट्रांजिशन फेज को नाम दिया गया है रिनायंस। ठीक है ना? तो आइए समझते हैं कि क्या मीनिंग है पहले रिनायंस का। तो रिनायंस का वर्ड का मीनिंग आ गया रीबर्थ, ये रिवाइवल, और ये एक ट्रांजिशन मूवमेंट है। कैसा ट्रांजिशन? ट्रांजिशन मूवमेंट जो कि उसे मेडिवल से मॉडर्न एज में कन्वर्ट कर देगा। अर्थात दुनिया में तीन एज होती है, पहला ओल्ड एज, फिर मेडिवल एज और फिर अब मॉडर्न एज। हाँ, मैं और आप कौन से एज में हैं? मॉडर्न एज में। समझ गए ना? तो ये पीरियड एक बहुत लंबा पीरियड है। हाँ, ये पीरियड है 14th century से लेके इटली में और 17th century तक, तो लगभग 300 सालों का ये पीरियड है, रिनायंस का पीरियड है। यहां पे क्या होगा? यहां पर लोगों की सोच, लोगों को थिंक करने की आज़ादी मिलेगी। तो क्या आप कहना चाहते हैं इससे पहले लोग सोचने की आज़ादी नहीं थी? हाँ, मैं सही कह रहा हूं, लोगों को क्वेश्चन करने की आज़ादी नहीं थी। वो क्यों, ऐसा क्यों है, ऐसा कैसे है, ये पूछने का लोगों का अधिकार नहीं था, क्योंकि जो रिलीजियस गुरु बता देते थे एक बार, लोगों को वही चुपचाप मान लेता था, वही क्वेश्चन नहीं कर सकता था अपने धर्म गुरु से, रिलीजियस गुरु से। जो धर्म में बता दिया गया है वो चुपचाप उसका पालन करते थे। इसीलिए उस एज में डेवलपमेंट नहीं हो पाई, लोग नई सोच नहीं ला पाए, नए थॉट्स नहीं आए और कुछ नया डेवलपमेंट नहीं हो पाया। तो अब जो एज आने वाला है, हाँ, यह सब बदलने वाला है, नाम होने वाला है मॉडर्न एरा, मॉडर्न एज। तो आइए कैसे आया, पहले तो रीजन जानेंगे कि Renaissance क्यों आया, ये रिनायंस पीरियड, Renaissance पीरियड क्यों आया। तो सबसे बड़ा रीजन है कैप्चर ऑफ कॉन्स्टेंटिनोपल। ये क्या है? कॉन्स्टेंटिनोपल क्या है? ये एक अद्भुत सा शहर है। हाँ, एक अद्भुत, यस, मैं अद्भुत इसलिए कह रहा हूं क्योंकि ये शहर दुनिया के सबसे महानतम हाँ, सबसे महानतम एम्पायर में से एक शहर है, बाइजेंटाइन एम्पायर के नाम से भी इसको जाना जाता है। और कॉन्स्टेंटाइन, हाँ, उसके नाम से एक राजा है, एक बहुत ही शूरवीर रोमन एम्पायर के राजा हैं, हाँ, कॉन्स्टेंटाइन, उनके नाम से ये शहर है कॉन्स्टेंटिनोपल, है ना। और इस एम्पायर को बाइजेंटाइन एम्पायर आप देख पा रहे होंगे। ये 1300 सेंचुरी का एक फोटो है, एक इमेज है, जिसमें आप इस शानदार राज्य को देख पा रहे हैं। तो क्या हुआ, क्या हुआ इसका कैप्चर या इसका फॉल में क्या हुआ, तो आइए समझते हैं, और कैसे Renaissance को, हाँ, कैसे Renaissance को बढ़ावा मिला इसकी वजह से। तो जब कॉन्स्टेंटिनोपल, जो कि उस समय रोमन एम्पायर का एक कैपिटल हुआ करता था और सारे बड़े ग्रीक और रोमन कल्चर का वहां समावेश था, दुनिया के सारे बड़े आर्टिस्ट इस राज्य में रहते थे। यहां पर दुनिया के सबसे बड़े स्क्रिप्ट्स, मैन्युस्क्रिप्ट, आइए आप वर्ड पढ़ रहे होंगे, मैन्युस्क्रिप्ट, हाथ से लिखे स्क्रिप्चर्स, जितने भी ग्रीक और रोमन राइटर्स थे उनके खुद के लिखे ग्रंथ, स्क्रिप्ट्स लिखे थे। तो ये सब कहाँ थे? कॉन्स्टेंटिनोपल में थे। तो जब कॉन्स्टेंटिनोपल को टर्क्स ने, जो कि मुस्लिम रूलर्स थे, उन्होंने अटैक किया, जीत लिया, तो ये सारे बड़े और महान लेखक, आर्टिस्ट, थिंकर्स कहाँ गए? छोड़ के चले गए। अब कहीं ना कहीं तो दूसरे देश में जाएंगे, आसपास के देशों में जाएंगे जहां इन्हें शरण मिलेगी। अब वो चाहे इटली चले जाएं, चाहे पोर्टुगल चले जाएं, स्पेन चले जाएं, पर अपनी रक्षा करने के लिए वो कॉन्स्टेंटिनोपल छोड़ देंगे। पर फायदा किसका होगा? देखो, एक ज्ञानी पुरुष अगर कहीं चला जाए तो उसका ज्ञान तो कोई छीन नहीं सकता। एक व्यक्ति जिसके पास नॉलेज है, इंटेलिजेंस है, स्किल है, उसे अगर कोई दूसरी जगह भेज दिया जाए तो वो अपना ज्ञान तो वहां लेके पहुंचेगा। और वही हुआ, ये लोग पहुंच गए दूसरे दूसरे राज्यों में, दूसरे दूसरे शहरों में, यूरोप में फैल गए, और जहां जहां गए वहां अपना ज्ञान, अपना अपना मैन्युस्क्रिप्ट लेके गए, और वो सारे इलाकों को उन्होंने क्या कर दिया, डेवलप कर दिया। वहां पे एक नई सोच, नए थॉट लाए, कैसे दुनिया को बदल सकते हैं। हाँ, ये बदलाव अब पूरी दुनिया में आने लगा, यूरोप से फिर पूरी दुनिया में आने लगा। समझ गए ना? इसीलिए इतना इंपॉर्टेंट है। तो देखो, कभी कभी कहते हैं ना कि कुछ बुरा होने में भी अच्छा है। तो बुरा ये हुआ कि कॉन्स्टेंटिनोपल हार गया, पर अच्छा दुनिया के लिए क्या हुआ कि Renaissance आ गया यूरोप में, मॉडर्न एज आया, और उसके बाद तो पूरी दुनिया में मॉडर्न एज आ गया। वैसे मैं आपको बता दूं, इंडिया के अगर मॉडर्न एज की मुझसे क्वेश्चन पूछोगे तो मैं कहूंगा इंडिया का मॉडर्न एज 18th century के बाद आया। देखिए कितने लेट हम आए हैं, मॉडर्न हम कितने लेट हुए हैं, समझ गए ना? और ये लोग हो चुके होंगे तब तक मॉडर्न।
और ये और रीजन जाने कि क्यों Renaissance आया। दूसरा रीजन है फॉल ऑफ या डिक्लाइन ऑफ फ्यूडलिज्म। ये फ्यूडलिज्म क्या होता है? तो यूरोप में जो राजा हुआ करते थे वो <coughs> हर देश में राजा जो होता है वो टॉप में होता है, पर राजा अपने किंगडम को क्या करता है, स्मॉल स्मॉल पार्ट में बांटता है। हम इनको कहते हैं, यस, राजा के जो नीचे होते हैं उनको हम लोग कहते हैं ड्यूक्स या अर्ल्स। क्या कहते हैं उन्हें? ड्यूक्स या अर्ल्स, राजा के किंगडम के नीचे। अब ड्यूक और अर्ल्स के नीचे भी कुछ लोग होते हैं। हाँ, ड्यूक और अर्ल्स के नीचे होते हैं नाइट्स। नाइट्स इस कैटेगरी में सबसे लोवेस्ट होते हैं, एक तरह से कह सकते हैं सिपाही हो सकते हैं, सैनिक हो सकते हैं। तो इनके पास क्या पावर था? इनके पास था पूरे देश का लैंड टेन्योर सिस्टम, अर्थात लगान वसूली करने का सिस्टम। इनके पास पावर था क्या करने का? लोगों से टैक्स लेने का पावर था इन लोगों के पास। राजा खुद तो जाएगा नहीं घर घर टैक्स कलेक्ट करने, तो राजा ने ड्यूक्स बनाए, ड्यूक के नीचे उन्होंने बनाए अर्ल्स, अर्ल्स के नीचे बनाए उन्होंने नाइट्स। अब इन नाइट्स के पास विलेजर्स और लोगों को, पीजेंट्स को क्या करने की पावर थी? जमीन देने की, कि आप जमीन बांटिए और उन जमीन यूज करने वालों से टैक्स लीजिए। तो सर इसमें बुराई क्या है? अभी बताता हूं। जब ये सिस्टम खत्म हुआ, फ्यूडलिज्म खत्म हो गया, इस लॉर्ड बनाने वाला, फ्यूडल लॉर्ड बनाने वाला जब सिस्टम ही खत्म हो गया, तो लोगों के मन से डर चला गया। और आपको याद होना चाहिए, डर से आप क्या कर सकते हो? नया थॉट नहीं ला सकते हो, <coughs> नई नई थिंकिंग नहीं आएगी। जहां पर विचारधारा ओपन होगी, जहां किसी चीज का डर ना होगा, वहीं पे क्या होगा? ग्रोथ होगी, नई थिंकिंग आएगी। तो फ्यूडल लॉर्ड्स के जाने के बाद ही लोगों में नए क्वेश्चन करने का पावर आया, इसीलिए Renaissance पैदा हुआ। अब आता है और क्या हुआ? कॉन्स्टेंटिनोपल तो आपने जान लिया कि टर्क्स ने जीत लिया। अब 1453 के बाद वो रास्ता जो वेस्ट से ईस्ट को जोड़ता था वो था कॉन्स्टेंटिनोपल। अब कॉन्स्टेंटिनोपल पे कब्जा हो गया, मेडिटेरेनियन सी को कोई पार ही नहीं कर पा रहा है, क्योंकि टर्क्स तो वहां से किसी को पार नहीं करने देंगे, समझ गया ना। तो अब प्रॉब्लम क्या है, यूरोप को अगर एशिया पहुंचना है, जो यूरोप के राजा हैं, यूरोप के किंगडम्स हैं, अगर हम तक पहुंचना है, हम एशिया वालों तक पहुंचना है, तो उनको एक नया सी रूट खोजना पड़ेगा। और यही हुआ। क्या हुआ, आइए मैं कुछ अजीब अजीब से नाम बताऊंगा, शायद आपने नहीं सुने होंगे, अब ध्यान से सुन लेना क्योंकि ये वन वर्ड क्वेश्चन बन सकता है। जैसे प्रिंस हेनरी, ये एक नेविगेटर थे, इन्होंने पोर्टुगल से अपनी शिप चलाई और पहली बार अफ्रीका पहुंच गए, क्योंकि वैसे तो वो मेडिटेरेनियन सी में ही चले जाते और वहां से पहुंच जाते, पर कॉन्स्टेंटिनोपल को टर्क्स ने कब्जा कर रखा था, अलाउड था नहीं। एक और व्यक्ति का नाम बताता हूं, बार्थलोम्यू डायज। बड़ा अजीब सा नाम है ना। हाँ, बार्थलोम्यू डायज ने एक रास्ता खोज लिया केप ऑफ गुड होप का। केप ऑफ गुड होप क्या है? ये southern most point of Africa है। आपने अफ्रीका का मैप देखा होगा तो अफ्रीका के मैप में जो टिप वाला पोर्शन है ना, एकदम नीचे वाला पोर्शन, उसको उसका रास्ता इन्होंने खोज लिया। उसी तरह से कोलंबस ने, पूरा नाम है क्रिस्टोफर कोलंबस ने, उन्होंने अमेरिका को खोज लिया। वैसे आपको पता होना चाहिए क्रिस्टोफर कोलंबस भारत के लिए निकला था, इंडिया के लिए निकला था, पर बाय मिस्टेक वो पहुंच गया अमेरिका, अमेरिका को डिस्कवर कर लिया। 1498 में, हाँ बहुत इंपॉर्टेंट ईयर है, वास्को ड गामा आ गए इंडिया में, पहला ट्रेड रूट टू इंडिया, और कह सकते हैं पहला व्यक्ति जो भारत में आया, पहला पोर्टुगीज व्यक्ति थे ये वास्को ड गामा। इन्होंने तो इससे फायदा क्या मिला? क्या सिर्फ बिजनेस करने के लिए आए थे, नया सी रूट खोज लिए बस व्यापार करना? नहीं, व्यापार तो हुआ, ये तो मैं मानूंगा कि ट्रेडिंग हुई, बिजनेस हुआ। देखिए जब कोई इस रिस्क लेकर के जान पे, उस जमाने में शिप्स तो ऐसी हुआ नहीं करती थी कि मशीन्स लगी होती थी, सारी शिप्स किस पे चलती थी? सेल्स पे चलती थी, पर्दों पे चलती थी ना, हवा पे बस चलती थी, हवा मिल गया पर्दे को, सेल जिसे बोलते हैं, है कि नहीं है? तो इनको स्पिरिट ऑफ एडवेंचर कह सकते हैं। इन नए रास्तों की वजह से विश्व में लोगों के अंदर डर खत्म हो गया, समुद्र में जाने का डर खत्म हो गया, नए रास्तों को खोजने का डर खत्म हो गया। अब हम और अब देखो, एक बार कहीं आपको कोई चीज सफलता मिल जाती है तो होता है कि नहीं कि औरों के लिए एग्जाम्पल बन जाता है, तो दुनिया के लिए एग्जाम्पल बन गया अब और रिस्क उठाने के लिए। तो इसी तरह से स्पिरिट ऑफ एडवेंचर बढ़ने लगा, लोगों की नई सोच डेवलप होने लगी कि दुनिया इसके भी आगे है। हाँ, कभी किसी ने सोचा था कि चांद पर भी बस्ती बसाई जा सकती है? पर आप देख लीजिए आज साइंस तो चांद पे कॉलोनी बसाने जा रही है। हाँ, शायद आपने सुना होगा कि चांद पे प्लॉट बिक रहा है, चांद पे शायद फार्मिंग भी हो जाए कुछ समय बाद, कोई बड़े आश्चर्य की बात नहीं है। तो सोच बदल गई क्योंकि लोगों ने रिस्क लेना शुरू कर दिया। यही हुआ जब सी रूट्स डिस्कवर हुए। और क्या हुआ और क्या रीजन रहा है, एक बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट आएगा जो आप सोचेंगे और आश्चर्य करेंगे कि ये क्या पॉइंट है सर। जरा इस वर्ड को देखिए क्या लिखा है, स्पिरिट ऑफ इंक्वायरी। पूछो पूछो पूछो, तुमसे कहता हूं हर बार। हाँ, तो जो पूछेगा वो लर्न करेगा। हाँ, तो स्पिरिट ऑफ इंक्वायरी। अभी तक लोग क्या करते थे, क्वेश्चन नहीं करते थे, जो बता दिया चुपचाप को फॉलो कर लेते थे। Never question the authorities. हाँ, अगर चर्च में, हाँ, अगर आपके रिलीजियस गुरुज ने क्या कर दिया, कोई चीज़ कह दी, तो वो चुपचाप उसको फॉलो करते थे, उस पर क्वेश्चन नहीं करते थे, when, why, what नहीं, अलाउड नहीं था आपको। तो ये नया दौर था। अब नई सोच आने वाली थी। अब बहुत सारे ऐसे स्कॉलर्स आएंगे जो पुरानी मान्यताओं को मानने से मना कर देंगे, वो नई सोच रखेंगे, इंडिपेंडेंट सोच रखेंगे जो हो सकता है पुरानी परंपरा से एकदम अलग हो। तो ये एक नया चीज डेवलप हुआ लोगों के अंदर, spirit of questioning, spirit of inquiry, और सबसे इंपॉर्टेंट चीज है हर चीज के बारे में जानना, ऐसा क्यों। हाँ, जैसे मैं अपने मन से कह रहा हूं, जैसे सूरज ईस्ट से ही क्यों निकलता है, क्या सूरज ही सेंटर है पूरे ब्रह्मांड का? तो ये क्वेरी, ये क्वेश्चन लोगों ने करना शुरू कर दिया, इससे पहले कभी ऐसा नहीं। तो अब इससे और क्या हुआ, कैसे आया ये स्पिरिट ऑफ इंक्वायरी कैसे आई, इसका लॉजिक क्या है? तो स्पिरिट ऑफ इंक्वायरी का रीजन है ओरिजिनल थिंकर्स। उस जमाने में कुछ ऐसे लोग थे जिन्हें हम कहते हैं पहली सोच वाले, ओरिजिनल थॉट वाले। जैसे मैं दो लोगों का नाम लिखता हूं, रॉजर बेकन और दूसरा एबेलार्ड। ये लोग पहले व्यक्ति थे जिन्होंने क्या किया, जिन्होंने चर्च पर क्वेश्चन पुटअप किया। उन्होंने यहां तक बताया जो आज मैं आप पर सोच रहे हैं फ्लाइंग मशीन के बारे में। सोचिए, रॉजर बेकन ने फ्लाइंग मशीन के बारे में कल्पना कर दी थी तब, आज से मुझे लगता है लगभग 800-900 साल पहले। क्या आज अगर आपको कोई बच्चा कहे कि मैं एक ऐसा डिवाइस बनाऊंगा जो मेरे लिए खाना पका देगा, तो शायद आप मान लेंगे। हाँ, शायद तुम मान लोगे आज, क्योंकि आज हमारे पास सोचने की क्या है, अपार सीमा है। आप जो चाहे सोचो, जो चाहे करो, आपको फ्रीडम है हर चीज़ की। तो ये फ्रीडम यहीं से आई, इन लोगों की वजह से आई। पहले क्या होता था, चर्च ऐसा अलाउ नहीं करती थी, चर्च नहीं अलाउ करती थी कि आप चर्च पे क्वेश्चन मार्क पुट करें या ओरिजिनल थिंक करें। स्कॉलर्स ने चर्च के डॉगमास को, अर्थात जो कह सकते हैं धर्मगुरु ने जो बताया, बस चुपचाप फॉलो करने का आदेश दे रखा था। पर ओरिजिनल थिंकर्स ने बोला ना ना ना, ज्यादा समय तक हमारी थिंकिंग को दबा नहीं सकते, ज्यादा समय तक हमारे दिमाग पे कंट्रोल नहीं कर सकते, हमें खुद सोचने की आज़ादी मिलेगी। और क्या हुआ, एक और बहुत बड़ा रीजन रहा है जिसकी वजह से दुनिया में स्पिरिट ऑफ इंक्वायरी आई, और वो रीजन रहा है क्रूसेड्स। क्या आप जानते हैं कि क्रिश्चियनों का धर्म स्थान क्या है, कहाँ उसके भगवान, हाँ भगवान जीसस कहाँ पैदा हुए थे? मैं बताऊं, जेरूसलम। और मुसलमानों के भी जो पीर, जो प्रॉफिट हुआ करते थे, जो उनके भगवान हुआ करते थे, उनका भी जुड़ाव है जेरूसलम से। अब क्या होगा, जेरूसलम पर कब्जा टर्क्स कर लेंगे।
जो कि एक क्रिश्चियनों के लिए पवित्र स्थान है। अब क्रिश्चियंस अपने जेरूसलम को वापस पाने के लिए मुसलमानों से झगड़ा करेंगे। इस होली वॉर को क्यों हुआ वॉर बता दिया मैंने ना। होली वॉर को किसके बीच में? क्रिश्चियंस और मुस्लिम्स के बीच में का नाम रखा गया क्रूसेड्स। अब सर इससे दुनिया में क्या फायदा हुआ? मैंने कहा था हर जो नेगेटिव हम सोच रहे हैं उसमें अच्छाई भी है। तो जेरूसलम को पाने के लिए क्रिश्चियन लोगों ने कई बार जेरूसलम पे हमला किया, टर्क्स पे हमला किया। ये 1-2 साल की बात नहीं है, 100 ईयर वॉर की मैं बात कर रहा हूँ जी। 100 सालों तक युद्ध चलता रहा। ये अलग बात है कि ज़्यादातर क्रिश्चियंस हारते रहे, हाँ ज़्यादातर क्रिश्चियंस हारते रहे। और इससे फ़ायदा क्या मिला? तो क्रूसेड्स की वजह से यूरोप के लोग, हाँ ये जो क्रिश्चियंस थे, ये यूरोप के लोगों का डायरेक्ट कांटेक्ट हो गया एशिया के लोगों के साथ, इन टर्क्स के साथ। याद रखिएगा टर्क्स एशियंस थे, तो दोनों के बीच में एक्सचेंज हुआ। आखिर कहीं ना कहीं तो मिलेंगे ना। तो उनकी लर्निंग्स के बीच में क्या हुआ? शेयरिंग हुई। क्रूसेड से वेस्टर्न यूरोप की आइडियाज ईस्ट तक पहुंच गई, अर्थात एशिया तक पहुंच गई। और क्या हुआ? एक और सबसे बड़ी चीज जो चमत्कारिक चीज हुई वो था विज्ञान। इससे पहले साइंस नाम का कोई सब्जेक्ट नहीं था, तो इस एज में साइंस का जन्म। इससे पहले लोग साइंस के बारे में ज़्यादा कुछ नहीं जानते थे, तो साइंस की शुरुआत हुई इस एज में। लोगों ने फेथ अर्थात भगवान या धर्म से आगे भी सोचना किया। हाँ, अभी तक कहते थे कि जो भगवान में लिखा है, जो किताबों में लिखा है, ग्रंथ में लिखा है, बस वही मानेंगे, या जो धर्म गुरु। अब बोले ना, अब मैं उस पर क्वेश्चन करूंगा कि ऐसा क्यों। अगर आप कहते हैं कि यहां हाथ जोड़ो, तो मैं पूछूंगा कि ऐसा हाथ जोड़ने से क्या मिलेगा। तो लोगों ने क्या करना शुरू किया, साइंस पे बिलीव करना शुरू कर दिया, फेथ के ऊपर चलने लगे। और क्या आने लगा, स्कॉलर्स ने अपने साइंटिफिक एटीट्यूड से अर्थात साइंटिफिक नजरिए से क्या करने लगा, लोगों को नया तरीके से नेचर को ऑब्जर्व करना सिखाया। बताया कि हमारे पास प्रकृति में जो भी है वह सब साइंस की वजह से है। और उसी समय पे नए इन्वेंशंस हुए, कुछ नई डिस्कवरीज हुई, और उनमें से फिर से रॉजर बेकन, मैंने बताया था ओरिजिनल थिंकर का एग्जाम्पल। रॉजर बेकन ने सोचा उस जमाने में कि क्या कोई ऐसा कैरिएज हो सकता है जिसमें घोड़ा ना हो। आज आप इसको कार कह सकते हैं, कार भी एक कैरिएज है, कहां उसमें घोड़ा लगा है? आपको दूर दूर तक ले जाती है आपकी कार, आपकी गाड़ी, आपकी मोटरसाइकिल, कैरिएज है ना आपका, आपको एक प्लेस से दूसरे प्लेस ले जा रहा है। सोचिए गाड़ी जिसमें घोड़ा ना हो। और फ्लाइंग मशीन, सोचिए फ्लाइंग मशीन 800 साल पहले इसकी कल्पना भी कर लेना सोचिए, रॉजर बेकन। दूसरा गैलीलियो जी, हाँ इनके बारे में तो आप जानते ही हैं, टेलीस्कोप का इन्वेंशन किया था इन्होंने। आइए कुछ और इन्वेंशंस बताऊंगा जो आपको उस जमाने की इन्वेंशंस है, जिससे मॉडर्न एज में आज मैं और आप जो इतनी सारी ढेर सारी किताबें जान पा रहे हैं, पढ़ पा रहे हैं। हाँ, सिलेबस की देख लो कितनी सारी बुक्स है तुम्हारे पास। ये प्रिंटिंग प्रेस ना होती तो, समझ गए ना। तो प्रिंटिंग प्रेस पहली बार बनाई गई थी जर्मनी में, और एक गोल्ड स्मिथ के बेटे, सोनार के बेटे थे गटनबर्ग, इन्होंने डेवलप कर ली। हाँ, इन्होंने इस पहली प्रिंटिंग प्रेस को बनाया और इस प्रिंटिंग प्रेस से तो दुनिया में एक नई क्रांति आ गई। प्रिंटिंग प्रेस से क्रांति कैसे आई मैं बताता हूँ। प्रिंटिंग प्रेस से बुक्स बनाई गई, और वो भी अब प्रिंटिंग प्रेस तो जानते हैं, एक प्रिंटिंग प्रेस हजारों बुक्स छाप सकती हैं। और पहले जमाने में चलता था मैन्यूस्क्रिप्ट, मतलब अरे भाई हाथ से लिखो, तो मैन्यूस्क्रिप्ट में बुराई क्या थी, एक बार में एक व्यक्ति कितनी बुक लिख पाएगा भाई? एक बुक कंप्लीट करने में तो उसके कई हफ्तों और इवन कई महीनों भी लग सकते हैं। पर प्रिंटिंग प्रेस में तो ये काम चुटकियों में होता है, आप जानते ही हैं। कभी आप प्रिंटिंग प्रेस गए हैं, विजिट किए हैं? यस या नो से मुझे बता सकते हैं। कमेंट बॉक्स में मुझे लिख के बताइए कि yes I have seen printing of books. तो आपको अंदाजा लग जाएगा कि कितनी तेजी से प्रिंटिंग प्रेस काम करती है। हजारों बुक्स कुछ ही पल में, कुछ ही मिनटों में क्या होता है, छप जाती है। तो प्रिंटिंग प्रेस से लार्ज नंबर ऑफ बुक्स बनने लगी। बाइबल छपी सबसे पहली बुक, रिलीजियस बुक छपी सबसे पहले, और लोगों को धर्म के बारे में, ज्ञान के बारे में पता चलने लगा। और क्या फायदा मिला? स्प्रेड ऑफ नॉलेज हुआ। जो आप किताब से जो नॉलेज आज पा रहे हैं, सोचिए उस जमाने में मिलना शुरू हो गया। मैं बात कर रहा हूं 15th century की। तो नॉलेज का स्प्रेड हुआ, लोगों के अंदर नई विचारधारा, नए अवेकनिंग, दिमाग का ढक्कन जो था ना खुल गया। लोग अब सोचने लगे, क्योंकि पढ़ने लगे, क्योंकि ज्ञान की बातें अब सीमित नहीं रह गई सिर्फ साइंटिस्ट के पास या किसी बड़े गुरु के पास, बल्कि उनकी ज्ञान की बातें अब लोगों तक पहुंचने लगी। तो नई अवेकनिंग आई पूरी दुनिया में because of the printing press. आज भी देख लीजिए, आज भी सारी बड़ी महान किताबें लोग पढ़ रहे हैं और जीवन में अपना रहे हैं। अगर आप नहीं पढ़ते हैं तो प्लीज आप भी पढ़ना शुरू करिए। हाँ, रीड समथिंग एवरी डे। हाँ, मैं ये मान के चल रहा हूं कि अगर आप ज़्यादा टाइम अपने डिवाइसेस को दे रहे हैं, जो स्क्रीन को दे रहे हैं, उससे ज़्यादा बेटर होगा कि आप बुक्स को दें। चलिए प्रिंसिपल्स ऑफ Renaissance के बारे में जानें। तो क्या गाइडलाइंस थी, क्या Renaissance क्या अचानक आया, क्या एक ही दिन में पूरी दुनिया बदल गई, नया मॉडर्न एज अचानक आ गया यूरोप में? ना ना ना, ऐसा कभी नहीं हुआ। तो Renaissance ने लोगों को सिखाया कि सही क्या है, गलत क्या है। लोगों के अंदर स्पिरिट ऑफ इंक्वायरी आई, लोगों ने इंसानियत को समझा। इसीलिए एक फैक्टर आया, वर्ड आया ह्यूमैनिज्म। पहला वर्ड है ह्यूमैनिज्म। इससे पहले इंसान तो हम थे, पर इंसानियत के बारे में कभी नहीं सोचते थे। और इसी ह्यूमैनिज्म की स्टडी का एक स्पेशल वर्ड है स्टडी ऑफ मैनकाइंड। ये शुरुआत हुई उस एज में। हाँ, लोगों ने इंसानियत के बारे में माना कि इंसान भली मांस का बना है, ब्लड का बना है, उसके अंदर दुख और तकलीफें भी हो सकती हैं और खुशियां भी हो सकती हैं, पर उसके बारे में जानना, उस इंसान के बारे में जानना, उनके दुख और खुशियों के बारे में जानना। और ऐसा सोच करने वाले लोग कौन थे? प्लेटो, एरिस्टोटल, ये दोनों बड़े महान फिलोसफर्स हैं। हाँ, अगर आपको इनके बारे में कुछ और स्टडी करना हो अदर देन the course, तो आप इनके बारे में सर्च कर सकते हैं, प्लेटो और एरिस्टोटल के बारे में। और क्या नई बात हुई इस एज में? Glorification of human form. जरा एक इमेज को देखिए, आपको समझ में आएगा मैं क्या कहना चाहता हूं। अर्थात इंसान की बॉडी, यस, इस बॉडी को, इंसान के स्वरूप को, जैसे हमारा फिजिकल रूप है, इसकी सोच डेवलप हुई। क्या हुआ? एक ऐसा आर्ट जो मानता था कि इंसान एक एक्टिव माइंड के साथ और एक बॉडी के साथ पैदा हुआ है, जो कि आप और मैं पैदा हुए हैं, ठीक है ना, और हम पूरी दुनिया को कंट्रोल कर सकते हैं, अपनी माइंड को कंट्रोल करके हम खुशियों को पा सकते हैं। सिर्फ कंट्रोल किससे करना है? इस एक्टिव माइंड से। हम अगर मन से खुश हैं तो अगर छोटा सा घर भी मिला है उसमें भी खुश हो जाएंगे। तो active mind and body capable of knowing and controlling, यह पावर देने वाला सोच, इसे कहते हैं ह्यूमन बॉडी का इंपॉर्टेंस, ग्लोरिफिकेशन। ये शुरू हुआ इस एज में। और क्या नई चीज आई? स्पिरिट ऑफ इंक्वायरी, जिसपे तो मैंने पहले ही डिस्कस किया। तो लोगों में जानकारी प्राप्त करने की एक नई स्पिरिट डेवलप हो गई, लोग खोजने लगे, नया जानकारी पता करने लगे, जानने लगे। इसी की वजह से इन्वेंशंस हुए, इसी की वजह से नए एक्सप्लोरेशन हुए, इसी की वजह से नए ट्रेड रूट्स डेवलप हुए और इंसानियत और आगे डेवलप करने लगी। तभी तो हम आज चंद्रमा पे पहुंच गए हैं। अब आइए Renaissance की बिगनिंग के बारे में बताएं कि कहां से शुरुआत हुई। Renaissance की शुरुआत हुई इटली, और इटली से फैलते फैलते पूरी दुनिया में। अब क्वेश्चन आएगा, सर इटली में ही क्यों शुरुआत हुई, किसी और देश में क्यों नहीं शुरुआत हुई? याद होगा कॉन्स्टेंटिनोपल, तो इस एम्पायर में इटली एक छोटा सा पार्ट है। तो जब कॉन्स्टेंटिनोपल को टर्क्स ने जीत लिया तो जो बड़े बड़े हिस्टोरिकल राइटर्स थे, ऑथर्स थे, हिस्टोरियंस थे, हाँ जितने भी लोग थे इस तरह के स्कॉलर टाइप के लोग थे, ये सब कहां पहुंचे? इटली। क्योंकि इटली था centre of the Roman empire. इस रोमन एम्पायर का सेंटर, जहां पे पहले से ही हिस्टोरिकल रिमेन्स थे, पहले से ही हिस्टोरिकल रेलिक्स अवेलेबल थे।
और क्या हुआ, again large number of scholars thinkers यहाँ पहुंचे अपने हाथ की लिखी मैन्युस्क्रिप्ट से, और उनके खुद के जो ट्रेजर्स थे, कोई पेंटर था, कोई स्कल्प्टर था, तो अपनी पेंटिंग लेके वहां पहुंच गया, अपनी स्कल्प्टर लेके पहुंच गया, मूर्तियां लेके पहुंच गया। और क्या हुआ, इटली में पहले से ही बहुत वेल्थ था, इटली एक अमीरों का देश था, तो वहां के जो बड़े रिच मर्चेंट्स थे, व्यापारी थे, वो इन आर्टिस्टों को बहुत बढ़ावा देते थे, वो उनको खूब पैसे देते थे नई चीज़ें खोजने के लिए, नई बनाने के लिए। हाँ, बहुत लेविश लाइफ जीते थे, पेंटिंग्स बनाने में, स्कल्पचर बनाने में बहुत पैसे खर्चे करते थे, तो इससे इस आर्टिस्ट लोगों को और बढ़ावा मिला। तो इस तरह से Renaissance का स्प्रेड इटली से ही पूरी दुनिया में हुआ। और तो और क्रूसेड्स के अलावा ज्योग्राफिकल एक्सप्लोरेशन भी एक बहुत बड़ा रीजन रहा है कि क्यों Renaissance इटली में ही आया। आइए, Renaissance Renaissance Renaissance, क्या इंपैक्ट था Renaissance का भाई? इतना Renaissance के बारे में पढ़ा हम लोग ने, तो उसका इंपैक्ट हर जगह है। सबसे पहला इसका इंपैक्ट बढ़ते हैं हमारे आर्ट में क्या आया। हाँ, आर्ट में सबसे बड़ा इंपैक्ट था, सबसे बड़ा इंपैक्ट था आर्ट में। जो आर्टिस्ट थे उन्होंने अब रूल्स तोड़ना सीख लिया, उन्होंने नए तरीके से आर्ट वर्क, पेंटिंग करना, क्राफ्ट बनाना। जैसे एक नया मेथड उन्होंने पेंटिंग का सीख लिया, नाम है फ्रेस्कॉस। फ्रेस्कॉस मतलब होता है वॉल में पेंट करना, कैसे? With fresh colours. हाँ, वॉल पेंटिंग सीख ली, ऑयल पिक्चर्स, ऑयल कलर लगाना शुरू कर दिया, वुड कटिंग शुरू कर दी। ये पहली बार था जो Renaissance के आर्टिस्ट बने, उन्होंने ऐसा करना शुरू किया। उन्होंने लोगों के ऑप्टिक्स को जाना, नए नए ज्योमेट्रिकल शेप्स के बारे में पढ़ा। इससे पहले ऐसा नहीं करते थे, वो कॉमन चीज़ों को ही बनाते थे। बट जैसे ही Renaissance आया तो उनकी सोच और ब्रॉडेंड हो गई, तो नए कंसेप्ट से वो क्या करने लगे, अपने आर्टवर्क बनने लगे। वो इंसान की बॉडी को स्टडी करने लगे, इंसान के जेस्चर्स को, एक्सप्रेशंस को स्टडी करने लगे और उस पर बेस्ड पेंटिंग बनाने लगे। हाँ, अब पेंटिंग के बारे में सुनेंगे तो आप दंग हो जाएंगे और कह सकता हूं कि दुनिया का इससे महान व्यक्ति पेंटर न कभी था न कभी हो पाएगा। शायद आपने नाम सुना हो, लियोनार्डो डिविंसी। यस, ऐसा माना जाता है कि आज भी दुनिया में कह सकते हैं सबसे महंगी पेंटिंग जो है वो मोनालिसा की है। नाम सुना है मोनालिसा का? एक ऐसी लड़की जिसका मुस्कुराता हुआ हाफ स्माइलिंग फेस आपको दिखाई देगा। ये दुनिया की सबसे महंगी पेंटिंग है। बनाने वाले आर्टिस्ट का नाम देख लो। क्या ये सिर्फ पेंटर थे? नहीं, ये पेंटर थे, स्कल्प्टर थे, म्यूजिशियन थे, साइंटिस्ट थे, तो दुनिया भर की चीज़ों के यस ज्ञान था। कुछ और चीज़ों जाने, ये मैकेनिक्स के जानकार थे, एनाटॉमी को जानते थे, फिजिक्स को जानते थे, वेपन्स बनाना जानते थे, साइंस के जानकार थे। इनकी कुछ इंपॉर्टेंट पेंटिंग्स बता दूं आपको जिसके लिए जाने जाते हैं। एक तो मोनालिसा मैंने बता दिया, ये स्क्रीन पे आप देख पा रहे हैं बड़ा सा इमेज।
आप देख पा रहे हैं ये भगवान जीसस बीच में बैठे हैं और ये उनके डिसाइपल्स। ये इस इमेज को नाम दिया गया है the last supper. ये भगवान जीसस के डिसाइपल इनके साथ गद्दारी करने वाले हैं, ऐसा एक सीन है ये। और कौन सी पेंटिंग है? The Virgin of the Rocks. जी, ये महान पेंटर लियोनार्डो विंसी के बारे में है। और एक आर्टिस्ट के बारे में जानिए, हाँ, माइकल एंजेलो। ओहो, माइकल एंजेलो, ये भी एक महान पेंटर, स्कल्प्टर, आर्किटेक्ट थे और इन्होंने भी ह्यूमन फिगर्स पे बहुत काम किया। उनमें से सिस्टाइन चैपल। अब ये पूछेंगे सर सिस्टाइन चैपल क्या है? वेटिकन आप जानते हैं? हाँ, जहां पर क्रिश्चियन धर्मगुरु पोप रहते हैं, उस शहर का नाम है वेटिकन। पता है कि नहीं है? क्रिश्चियन के जो धर्मगुरु, सबसे बड़े धर्मगुरु होते हैं वो पोप कहलाते हैं, वो उनका शहर है, ठीक है ना। दुनिया की सबसे छोटी सिटी या कंट्री मुझसे पूछोगे तो मैं कहूँगा वेटिकन। वो अपना देश भी है, वही अपनी कंट्री भी है, इटली के अंदर ही है। हाँ, तो वहाँ पर ये एक चर्च है, नाम है सिस्टाइन चैपल। इसकी सारी पेंटिंग्स, पूरी वॉल पेंटिंग्स की बात कर रहा हूँ मैं, उसको बनाने वाले हैं माइकल एंजेलो। उनकी एक फेमस पेंटिंग का नाम दे दे रहा हूँ, नाम है the last judgement and the fall of man. ये इनका आर्ट वर्क है जो आज भी दुनिया में सबसे मशहूर। आइए अब आपको ले चलते हैं अगले महान पेंटर के और, राफेल। क्योंकि इनके बारे में बहुत डिटेल करना नहीं है तो इसीलिए सिर्फ थोड़ा जानकारी के लिए आपको इन्फॉर्मेशन दे दे रहे हैं। <coughs> राफेल भी एक महान आर्टिस्ट थे, इन्होंने भी सिस्टाइन मोडेना बनाया था और सेंट पीटर चर्च आप स्क्रीन पे अब आप देख पा रहे होंगे, इसको भी डेकोरेट करने का, इसको सजाने का भी काम इन्होंने किया। आइए अब आते हैं स्कल्पचर। ये स्कल्पचर क्या? मूर्ति बनाना, मूर्ति, हाँ, स्कल्पचर। तो ऐसा माना जाता है कि एंशिएंट पास्ट को स्टडी करके आज मॉडर्न एज हम पहुंचे हैं। तो एंशिएंट पास्ट का जो हमारे अंदर एक इम्पैक्ट आया, हमने उस पेंटिंग को और अच्छा और बेहतर बनाना सीख लिया। उनमें से सबसे महान स्कल्प्टर अगर मुझसे पूछेंगे, दुनिया का सबसे बेस्ट स्कल्प्टर, वो है डेंटेलो जी। और क्या बनाया था उन्होंने? ब्रॉन्ज की स्टैच्यू बनाई थी, स्टैच्यू ऑफ डेविड। डेविड, हाँ, डेविड जिसने गोलियत को मारा था। गोलियत कौन है? डेविड एक वॉरियर है, इसने पत्थर के चक्का घुमा करके गोलियत नाम के एक बड़े से दैत्यकारी आदमी को यस मार दिया था। उस डेविड की बात कर रहा हूं। हाँ, बाइबल में इसकी कहानी का जिक्र है डेविड का। तो डेंटेलो ने इस डेविड का क्या किया, एक खूबसूरत सा स्टैच्यू बनाया। और दूसरे को स्कल्प्टर का एग्जाम्पल दूं, लोरेंजो गिभर्ती। हाँ, ये स्कल्प्टर का नाम है। तो उन्होंने 20 साल तक काम किया और क्या बनाया, जरा 20 साल में क्या बनाया जरा सुनिए। सिर्फ 2 पेयर ऑफ ब्रॉन्ज डोर, सिर्फ 2 दरवाजे को क्या किया, का नक्शा बनाया, का स्कल्पटिंग की। कहां पर है ये? फ्लोरेंस नाम के शहर में है, वहां की एक चर्च है। और इसको देख लीजिए, इस सीन को देख लीजिए तो आपको कुछ समझ में आएगा। ये है मदर मैरी, जिसको हम मरियम कहते हैं, और उनके गोद में है भगवान यीशु मसीह अर्थात जीसस क्राइस्ट। तो इसको पायटा, PIETA कहते हैं। इसको कौन बनाया? इसको बनाने वाले अगेन माइकल एंजेलो। मैंने कहा था बहुत महान, दो लोगों का नाम आपको नहीं भूलना चाहिए, लियोनार्डो विंसी और दूसरा माइकल एंजेलो। इन्होंने इसका नाम दिया। ये रोम में बनी एक स्टैच्यू है, नाम है पायटा, PIETA, ठीक है, जिसमें मदर मैरी भगवान जीसस को अपने अपने गोद में ली हुई है। तो ये तो था पेंटिंग और स्कल्प्टर के बारे में। अब आते हैं लिटरेचर में क्या चेंजेस आया। लिटरेचर भी यस, इस एज में बहुत नए टाइप की किताबें लिखी गई जो इससे पहले कभी नहीं लिखी गई थी, क्योंकि इससे पहले प्रिंटिंग प्रेस भी नहीं था, तो अब प्रिंटिंग प्रेस आ गई। तो लैटिन को यूज किया गया पहले, बाद में ऐसा महसूस हुआ कि लैटिन एक बहुत ही कॉम्प्लिकेटेड लैंग्वेज है, तो लोगों ने लोकल लैंग्वेज में लिखना शुरू किया। आपने ज़्यादातर वर्ड जो पढ़े होंगे is derive from the Latin word. अगर मैं आपसे पूछूं कि गोल्ड, तो कहेंगे लैटिन वर्ड है ऑरियम, सिल्वर कहेंगे लैटिन वर्ड है अर्जेंटीना, अर्जेंटीनम। तो ये सारे लैटिन वर्ड क्यों हैं? क्योंकि सबसे पुरानी लैंग्वेज दुनिया की, बहुत कॉम्प्लिकेटेड लैंग्वेज है। बायोलॉजी क्या है? अरे भाई लैटिन वर्ड है, bio means life and logos means thought. तो लैटिन को छोड़ करके अब लोग सुनना लिखने लगे किसमें? लोकल भाषा में। तो वो चाहे इंग्लिश हो, चाहे फ्रेंच हो, चाहे हिंदी हो। हाँ, हालांकि यूरोप में तो हिंदी नहीं चलेगी, पर वहां की लोकल भाषा में लोग लिखने लगे। अब इटली में क्या हुआ? इटली में एक बहुत ही महान राइटर थे, नाम है माइकावेली। हाँ, माइकावेली, इन्होंने पॉलिटिकल राइटर थे, इन्होंने पॉलिटिकल किताबें लिखी। इनकी एक बुक है जिसका नाम है the Prince Dante. हाँ, बुक का नाम क्या है? The Prince Dante. और दूसरा डिवाइन कॉमेडी। यस, इस किताब को तो बहुत सारे ढेरों ढेर अवार्ड मिले हुए हैं क्योंकि ये एपिक पोएम है। और क्या है, एक और महान राइटर है, नाम है पेट्रियार्च। पेट्रियार्च के बारे में क्या फेमस है कि इनको माना गया है फादर ऑफ ह्यूमैनिज्म। मैंने बताया था ह्यूमैनिज्म के बारे में करना, स्टडी करना, मैनकाइंड के बारे में स्टडी करना, इंसान और उसके बॉडी रूप के बारे में स्टडी करना पहली बार सिखाया गया था इस एज में।
हाँ, Renaissance के एज में। तो इसके फादर हैं पेट्रियार्च। इंग्लैंड में क्या हुआ? अरे वही लंदन इंग्लैंड जिन्होंने हमें गुलाम बनाया था, वहां भी लिटरेचर में क्या चेंज आया? वहां पे भी बहुत सारे नए राइटर्स आए। उसमें सबसे बड़ा नाम आ रहा है जॉफ्री चौसर जी। जॉफ्री चौसर को माना जाता है फादर ऑफ इंग्लिश पोइट्री। हाँ, इंग्लिश पोइट्री के बाप हैं ये। और इनकी बुक का नाम क्या है? The Canterbury tales. ऐसे तो बहुत बुक्स हैं, कैंटरबरी टेल्स इनकी बहुत ही प्रसिद्ध बुक है। और इसका नाम लूंगा तो तुमको जरा, इसका नाम लूंगा तो तुम्हें इनका तो चेहरा भी देखना पड़ेगा। इनका नाम है विलियम्स वर्ड्सवर्थ। हाँ, तुम्हारे जो सिलेबस में है, कौन सी बुक है तुम्हारे सिलेबस में जी? तो विलियम वर्ड्सवर्थ। अगर आप 9th 10th में है तो आपको एक बुक है मर्चेंट ऑफ वेनिस। अगर आप 11th 12th में है तो टेम्पेस्ट है। हाँ, तो यही लिखने वाले हैं विलियम वर्ड्सवर्थ। दुनिया के महानतम राइटरों में से एक हैं। इंग्लिश राइटर, इससे महान आज तक कभी दुनिया में नहीं पाया गया। कई बार उसको टाइटल दिया गया बार्ड ऑफ एवन। हाँ, बार्ड ऑफ एवन, इनको एक क्या मिला, टाइटल मिला। इनके कुछ महान प्लेस का नाम, ड्रामास का नाम क्या है? Romeo and Juliet. और इनका पहला प्ले है रिचर्ड टू या हेनरी सिक्स्थ या हेनरी फिफ्थ। तो ये तो बदलाव हुए Renaissance में अलग अलग फील्ड्स में। साइंस की फील्ड में हाँ, नए चमत्कार, क्योंकि इससे पहले साइंस इतना डेवलप नहीं था, इससे पहले लोगों की सोच इतनी डेवलप नहीं थी, वो एक उनकी जो सोच थी संकुचित थी, कंट्रोल्ड थी। पर साइंस ने उनको क्या कर दिया, उनका विजन बहुत बड़ा कर दिया। इस साइंटिस्ट को जरा ध्यान से देखिए और आपको समझ में आएंगे। ये हैं निकोलस कॉपरनिकस। अब इन्होंने क्या किया, इन्होंने पहला मॉडल बनाया जिसमें यह साबित किया कि सन सेंटर नहीं है। इन्होंने कहा कि अर्थ सेंटर नहीं है, सन सेंटर है। इससे पहले हम लोग समझते थे कि अर्थ सेंटर है और सन चक्कर लगाता है। हाँ, मैं पहले की बात कर रहा हूं, आज तुमसे कहूंगा तो तुमको हंसी आ जाएगी कि सर सन हमारे चक्कर काटता है। जी नहीं, अर्थ चक्कर काटती है सन की। ये बताने वाले पहले व्यक्ति थे, समझ गए ना। उन्होंने एक बुक लिखी थी, नाम था डी रेवोल्यूबियस और ऑर्बियम सेलेस्टियम। ओहो, इनकी भाषा ऑब्वियस बात है अपने देश की है, इसका मतलब है on the revolution of the celestial sphere. तो ये बुक इन्होंने लिखी जिसमें इन्होंने बात को लिखा। पहले व्यक्ति थे दुनिया के जिन्होंने ये बताया कि सन सेंटर है और बाकी प्लैनेट्स उसके चक्कर काटते हैं। और कॉपरनिकस की थ्योरी है, इन्हीं की थ्योरी है, नाम है होलियोसेंट्रिक थ्योरी। इसमें बताया कि कोई एक सेंटर नहीं है पूरे यूनिवर्स का, यूनिवर्स में ऐसे बहुत सारे सेलेस्टियल बॉडी, हेवनली बॉडीज हैं, और earth, the centre of earth is not the centre of the universe. अर्थात हमारी धरती पूरे यूनिवर्स की सेंटर में नहीं है, ऐसा मत सोचना। और तो और उन्होंने बताया कि जितने भी स्पीयर्स जो सन के चक्कर काट रहे हैं उनमें सन उनका सेंटर पॉइंट है।
और आप जानते हैं आज 8 प्लैनेट्स हैं जिसमें आठों प्लैनेट्स का सेंटर कौन है? सन। और earth has more than one motion, आप जानते हैं रोटेशन एंड रेवोल्यूशन। ये सब बताने वाले साइंटिस्ट, सोचिए मैं बात कर रहा हूं 800 साल पुरानी, उस जमाने में साइंटिस्ट को ये सब पता था जो आज आप पढ़ रहे हैं आपके सिलेबस में। और एक साइंटिस्ट है, जर्मन साइंटिस्ट हैं जॉन केपलर, इन्होंने भी प्रूव किया कि किस तरीके से जो रास्ता जो सन का हम काटते हैं, चक्कर काटते हैं प्लैनेट्स, वो सर्कुलर नहीं है बल्कि इलेप्टिकल पाथ है। गैलीलियो ने टेलीस्कोप को इन्वेंट किया था और इनका नाम तो आप जानते ही हैं, सर इसैक न्यूटन, इन्होंने लॉ ऑफ ग्रेविटेशन डिस्कवर किया। तो ऐसे बहुत सारी महान और भी कुछ एग्जाम्पल्स हैं, कुछ और महान डिस्कवरीज हैं जो आपको आनी चाहिए। जैसे विलियम हार्वे ने डिस्कवर किया ब्लड सर्कुलेशन के बारे में। इन्होंने बताया कि हमारे बॉडी में ब्लड का डबल सर्कुलेशन होता है, हमारे हार्ट से ब्लड दो बार क्या करता है, साइकिल में घूमता है। पार्सिलियस, यस, पार्सिलियस नाम के एक साइंटिस्ट ने बताया मेडिसिन और केमिस्ट्री का क्या रिलेशन है। तभी तो हम दवा बना पा रहे हैं। आज जो कोरोना वैक्सीन बनी है वो भी तो केमिस्ट्री का तो कमाल है। तो इन्होंने बताया। और कॉर्डस नाम के एक महान व्यक्ति ने प्रिपेयर किया ईथर को। हेलमॉट ने कार्बन डाइऑक्साइड को डिस्कवर किया। तो उस जमाने के साइंटिस्ट की बात कर रहा हूं। अरब्स ने पूरी दुनिया को अलजेब्रा दिया, क्योंकि अरब से हम मतलब बताया है, हम लोग इंडियंस भी क्या किए, अलजेब्रा सीखे और इससे नंबर्स पूरी दुनिया में फैल गया। मॉडर्न ज्योमेट्री को जन्म देने वाले का व्यक्ति का नाम देख लो, हो ज्योमेट्री परेशान करती है ना, chapter circles, chapter area theorems, लो इनसे मिल लो, क्या नाम है, डी सर्गियस, हाँ मॉडर्न ज्योमेट्री के फादर। और किसका नाम जानोगे, स्टीवन का नाम भी सुन लो। स्टीवन क्या करते थे, decimal system, coins, weight measures के यस इन्वेंटर है। तो इस तरीके से साइंस में खूब जबरदस्त तरक्की हुई, साइंस में, आर्ट में, पेंटिंग में। इसीलिए Renaissance एज को बहुत अच्छा एज माना गया है। तभी तो आज हम जिस युग में हैं, आज हम चंद्रमा के जाने की बात कर रहे हैं, आज हम मार्स के जाने की बात कर रहे हैं, आज हम अवतार की बात कर रहे हैं। हाँ, अगर आपने अवतार नहीं देखी है तो अवतार एक बार जरूर देख लेना, आपको शायद इसके आगे की कल्पना भी शायद मिल जाएगी। हाँ, मैं अवतार मूवी की बात कर रहा हूँ, है ना। अवतार का 2 वर्जन है, सेकंड वर्जन भी आ गया है। तो आप सोच सकते हैं कितना आगे दुनिया जा रही है। आइए, कॉन्सिक्वेंस, क्या नतीजा निकला, तो मैंने बताया अब Renaissance के बाद जो अगला मूवमेंट आने वाला है, नाम है रिफॉर्मेशन, अर्थात चर्च के सिस्टम में बदलाव आ जाए। Renaissance ना होता तो रिफॉर्मेशन नहीं होता। पुरानी परंपराओं पे, चर्च पे विश्वासघात करने का, चर्च पे क्वेश्चन करने का पावर आ जाएगा इस रिफॉर्मेशन में, और चर्च बदलेंगी, चर्च अपनी कमियों को मानेंगी। ह्यूमनिज्म पे यस लोगों का फोकस आ गया।
लोगों का नजरिया बदल गया। अब हर चीज के लोग किसी भी चीज को मानने को तैयार नहीं है जब तक आप उसको साइंटिफिकली प्रूव ना कर दें, किसी को एक्सपेरिमेंटली साबित ना कर दें। तो एक नया सोच आया, नाम है साइंटिफिक आउटलुक। ऐसा नजरिया जिसमें क्वेश्चन करने का लोगों को पावर आ गया। लोग किसी चीज के पीछे रीजन जानते हैं और रीजन होगा तो उसको मानेंगे, नहीं तो नहीं मानेंगे। और क्या हुआ, मोनार्चियल फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट आने लगी, नए नए किंग्स आने लगे जो कि पूरे किंगडम को कंट्रोल करने लगे। मोनार्ची मतलब होता है किंगशिप आना। आर्टिस्ट नए आर्ट म्यूजिक फॉर्म को डेवलप करने लगे और एक नया क्लास दुनिया में आया जिसे मैं और आप बिलोंग करते हैं। हाँ, मैं और आप बिलोंग करते हैं इस क्लास को, नाम है मिडिल क्लास। इससे पहले क्या होता था, एरिस्टोक्रेट्स होते थे, मतलब राजा या राजा की फैमिली के मेंबर, या सबसे नीचे पीजेंट्स, तो अपर क्लास और एकदम लोअर क्लास। अब एक नया क्लास भी आ गया है जिसको मैं और आप सब बिलोंग कर रहे हैं, नाम है मिडिल क्लास। ज्यादातर ये ही अब क्या कर रहा है पूरे दुनिया में, यस, सबसे ज्यादा पाया जाने वाला है। This brings to the end of the chapter. हाँ, और ये कुछ कॉमन पॉइंट्स हैं, जैसे ग्रोथ ऑफ नेशन स्टेट्स हुआ, नए नए एक्सप्लोरेशन हुआ, रिपीटेड टॉपिक था इसीलिए मैंने कहा। तो this brings to the end of the chapter first part, the modern age of the Europe Renaissance. बाकी दो पार्ट के लिए, यस, बाकी दो पार्ट के लिए वेट करिए, जल्दी ये वीडियोस भी अपलोड होने वाले हैं। Thank you and bye.